निम्न बारंबारता बंटन 12 विद्यार्थियों के भारों को प्रदर्शित करता है। तो हमें यहाँ एक सारणी मिली है। बंटन की सारणी इस प्रकार है, जिसमें हमें भार किलोग्राम में और विद्यार्थियों की संख्या दर्शाई है। भार किलोग्राम में किस प्रकार है? सड़सठ, सत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, पिचहत्तर। विद्यार्थियों की संख्या अर्थात बारंबारता है चार, तीन, दो, दो, एक। तो हमें यहाँ माध्य ज्ञात करना है, माध्य भार ज्ञात करना है। हम दिए गए सारणी में देखते हैं कि xi के मान क्या हैं, भार किलोग्राम में चर के मान हैं सड़सठ, सत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, पिचहत्तर। तो इन मानों को और बारंबारता को हम पहले समांतर माध्य की गणना सारणी में स्तंभों के रूप में लिख लेते हैं। तो हमने सारणी बनाई, उसमें भार किलोग्राम में xi के मान लिख लिए और विद्यार्थियों की संख्या बारंबारता को fi के मानों को लिख लिया। भार किलोग्राम में लिख लिए सड़सठ, सत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, पिचहत्तर। अब यहाँ हमें कल्पित माध्य लेना है। कल्पित माध्य साधारणतः जो xi के मान होते हैं उनमें मध्य का मान होता है। तो हमने a बराबर यहाँ चूज कर लिया, a बराबर ले लिया बहत्तर। तो हम a बराबर कल्पित माध्य a बराबर लेते हैं बहत्तर और और तीसरे कॉलम में विचलन ज्ञात करते हैं। तो di विचलन क्या होता है? Xi minus a, a हमने बहत्तर ले लिया है तो di हो जाएगा xi minus बहत्तर। पहले xi का मान देखते हैं, पहली पंक्ति में सड़सठ है तो di का मान कितना हो जाएगा? सड़सठ माइनस बहत्तर अर्थात माइनस पांच। अगली पंक्ति में xi का मान है सत्तर तो di कितना हो जाएगा? सत्तर माइनस बहत्तर, मान आ गया माइनस दो। तीसरी पंक्ति में बहत्तर, di हो गया बहत्तर माइनस बहत्तर शून्य। अगली पंक्ति में तिहत्तर है हमारा xi का मान, तो तिहत्तर माइनस बहत्तर di हो गया, विचलन हो गया एक। और अगली पंक्ति में पिचहत्तर है xi का मान, पिचहत्तर माइनस बहत्तर तो विचलन आता है तीन। तो इस प्रकार हमने di विचलन के मान ज्ञात कर लिए। विचलन क्या है? Xi minus a, a हमने क्या चूज किया है? समांतर माध्य के लिए, जो कल्पित माध्य की गणना के लिए हमने कल्पित माध्य assumed mean लिया है वो है बहत्तर। di का मान हमने इस स्तंभ में कैलकुलेट कर लिया। अब हम अगले स्तंभ में FIDI calculate करेंगे, यानी दूसरे और तीसरे स्तंभों को गुणा करेंगे। FI तो दूसरे स्तंभ में है, तीसरे स्तंभ में है DI जो हमने कैलकुलेट किया है। तो हम अगले कॉलम में FIDI calculate करते हैं। तो देखो पहला, पहले, पहली पंक्ति के लिए एफ आई है चार, डी आई है माइनस पाँच, गुणा हुआ तो आया माइनस बीस। दूसरी, दूसरी पंक्ति के लिए तीन गुणा माइनस दो, मान हो गया माइनस छः। अगली पंक्ति के लिए दो गुणा जीरो तो मान हो गया जीरो। अगली पंक्ति में दो गुणा एक, मान आ गया दो, और अगली पंक्ति में एक गुणा तीन तो मान हो गया तीन। इस प्रकार हमने एफ I D I को कैलकुलेट कर लिया। अब हम जो विद्यार्थियों की संख्या है उसका योग लगाएं, चार और तीन हो गए सात, सात और दो नौ, नौ और दो ग्यारह और एक बारह। इस प्रकार विद्यार्थियों की संख्या का योग, बारंबारता का योग सिग्मा एफ आई है बारह। एफ I D I का सिग्मा निकालें तो ऋणात्मक संख्याओं का योग कितना हो गया, बीस और छह छब्बीस, माइनस के तो हैं छब्बीस, प्लस के कितने हैं दो और तीन पांच, तो घटाने से ये मान ऋणात्मक आएगा, नेगेटिव आएगा। Sigma F I D I minus इक्कीस है, sigma F I D I minus इक्कीस है। अब हम माध्य के जो कल्पित माध्य का सूत्र है उसका प्रयोग करते हैं। ए हमारा है, ए हमारा बहत्तर है, तो सूत्र क्या है, एक्स बार बराबर A plus sigma F I D I बटे सिग्मा एफ आई। मानों को रख दिया, मानों को रखने से एक्स बार हो गया बहत्तर plus sigma F I D I का मान है माइनस इक्कीस, सिग्मा एफ आई का मान है बारह। कैलकुलेट किया तो मान हो गया बहत्तर माइनस एक दशमलव सात पाँच, जो ये माइनस इक्कीस बटा बारह है, ये कैलकुलेट किया तो कितना आता है एक पॉइंट सात पाँच। तो बहत्तर माइनस एक पॉइंट सात पाँच अर्थात मान हो गया सत्तर दशमलव दो पाँच किलोग्राम। इसलिए दिए गए बंटन का जो, जो समांतर माध्य है वो है सत्तर दशमलव दो पाँच किलोग्राम।